असलों अलेकुम आज हम लोगों ने एक सीमिन्स के टच पैनल के साथ एक प्रोजेक्ट कर रहा है तो जैसे सब लोग आप लोग जानते हो कि इन पैनल्स की कॉन्फिगरेशन इंटरनेट पे बहुत कम अभेलेबल हैं तो आज हम लोग थोड़ा सा आपको एकस्पेंड करेंगे क्या हम लोगों ने इसके लिए कॉन्फिगरेशन इसकी किस तरह करीब सबसे पहले हम लोगों ने स्माटिक का प्रोटूल्स का सॉफ़एर डाउनलोड कर रहा है और इसके लिए आपको एक एक स्पी की विंडोस और सीरिल पोर्ट वाला एक मशीन चाहिए होगी तो बिसेकली प्रोटूल्स के सॉफ़एर से हम लोगों ने यह एक हम डिजाइन करी है और HMI डिजाइन करके हम लोगों ने थ्रू RS-32 की केबल से केबल की आपको वाइरिंग डाइग्राम मिल जाएगी कॉमेंट सेक्शन में और यह केबल से इसके अप्रोट कर रहा है हम लोगों ने और MPI केबल से इसको हम लोगों ने कनेक करावा है अपनी PLC के साथ तो बेसिकली जो हमारा लाडर का प्रोग्राम है वो यह है कि एक हमारी बिट क्लॉक पल्स के साथ हर सेकेंड में हाई लो होते रहेगी और दूसरी जो हमारी बिट है वो हम लोगों कंट्रोल कर रहे हैं अपनी HMI के साथ जैसे आप देख रहे है यह यहां से जैसी हम लोग इसको प्रिक्त करेंगे आउट्पट इस टरंड ऑफ और यहां से आपका अउट्पट अफ होता है इस दुपारा स्टार्ट करेंगे तो यहां से यह चीज स्टार्ट बगाईगे अगर किसी को इसमें कोई भी